नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg। इस दुनिया में शायद ही कोई ऐसा होगा जो स्वप्न नहीं देखता होगा। हम सभी आए दिन स्वप्न देखते रहते हैं। कुछ सपने हमें याद रहते हैं, कुछ भूल जाते हैं। कुछ सपने लगते हैं जैसे हाँ कोई कुछ बता रहा है, बोल रहा है, लेकिन हम सुन नहीं पा रहे हैं। आखिर इस प्रकार के सपने क्यों आते हैं, ये तो आपके मन में चलता ही होगा। आज हम आपको कुछ खास चीज़ें बताएंगे कि सपने में अगर आपको भगवान दिखाई दे तब क्या होगा। अगर आप सच्चे दिल से भगवान को पुकारते हैं, सच्चे दिल से प्रभु को याद करते हैं, तो आपके सपने में जरूर आते हैं। लेकिन अगर प्रथम पूज्य श्री गणेश जी दिखाई दे दे स्वप्न में, तब क्या होता है इसका मतलब? दोस्तों खुश हो जाइए। प्रथम पूज्य श्री गणेश जी अगर आपको सपने में दिख जाएं तो इसका मतलब है आपकी किस्मत बस खुलने ही वाली है। आपके तमाम कार्य निर्विघ्न रूप से पूरे होंगे, क्योंकि हमारे शास्त्र ऐसा कहते हैं, जिस व्यक्ति के सपने में गणेश जी आ जाएं उस व्यक्ति का भाग्य अगले तेरह महीने के लिए प्रबल हो जाता है। भाग्य साथ देने लगता है, भाग्य का साथ मिलने लगता है। अब चाहे वो गणेश जी किसी मनुष्य के रूप में आपको दिखे, किसी मूर्ति के रूप में दिखे या तस्वीर के रूप में दिखे, वो मायने नहीं रखता, मायने गणेश जी रखते हैं। तेरह महीनों में आप जो भी चाह-, चीज़ चाहते हैं जीवन में करने के लिए, उसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लंबे समय से किसी चीज़ को करने की सोच रहे हैं और गणेश जी आपको सपने में दिखते हैं तो इसका मतलब है गणेश जी का इशारा है, आप कार्य करो, आपके साथ वो हैं। तो आपका भाग्य प्रबल भाग्य की वजह से तमाम कार्य आसानी से होने लगते हैं। वैसे तो आप स्वप्न में बहुत सारे देवताओं को देखते होंगे, लेकिन हम चूँकि चर्चा कर रहे हैं गणेश जी की, तो गणेश जी का मतलब ही कुछ अलग होता है, खास होता है। अब गणेश जी के पिता की भी बात कर लेते हैं, उनके डैडी, उनके पापा की। सपने में अगर आपको शिव जी दिखते हैं शिवलिंग के रूप में, मूर्ति के रूप में, प्रतिमा के रूप में, तो इसका मतलब है आपके जीवन में कोई नया मेहमान आने वाला है, कोई खास मेहमान आने वाला है, चाहे वो नया मेहमान बच्चा ही छो-, छोटा बच्चा क्यों ना हो, आपका दोस्त हो, आपका लव हो, आपका जीवन साथी हो, आपके घर में आपको अपनों का साथ मिल सकता है, खोया हुआ प्यार मिल सकता है। तो ज़िंदगी में एक नई उम्मीद, एक नई किरण आने का सुगबुगाहट होता है सपने में शिव जी का आना। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे।